दोस्तों, अमेरिका की जो सड़कें हैं वो इस समय किसी हॉरर मूवी के किसी थिएटर सीन से अलग नहीं लग रही हैं। अमेरिका में इस समय एक दवा के ओवरडोज लेने की वजह से जो लोग हैं वो ज़ॉम्बी जैसी हरकतें कर रहे हैं। ज़ॉम्बी दोस्तों, जिन्हें हम लोगों ने कई वीडियो गेम्स वगैरह में देखा है, हॉलीवुड मूवीज़ में देखा है, मतलब लोग इस तरीके से वो जो चलने लगते हैं ना, ज़ॉम्बी वो होते हैं जिनको कितनी भी गोली मार दो वो मरते ही नहीं है। तो वो उस तरीके के जो ज़ॉम्बी होते हैं, इस तरीके की हरकतें लोग अमेरिका की सड़कों पर पर कर रहे हैं। आप देख सकते हैं, आपको मेरी बात पर विश्वास ना हो तो यहाँ पे मैंने अलग अलग तरीके की न्यूज़ की जो हेडिंग्स हैं वो लगा के रखी हैं। आप देख सकते हैं कि हर अखबार आज इसी खबर को कवर कर रहा है कि किस तरीके से अमेरिका की सड़कों पर जो लोग हैं वो ज़ॉम्बी जैसी हरकतें करते नजर आ रहे हैं। दोस्तों, अमेरिका की सड़कों पर ये जो ज़ॉम्बी जैसी हरकतें हो रही हैं ये एक ड्रग, एक दवा की वजह से हो रही हैं, जिसे xylazine कह के पुकारा जाता है। xylazine या फिर जिसे ट्रैंक कह के भी पुकारा जाता है। और इसी दवा ने अमेरिका की सड़कों पर चमड़ी सड़ने से लेकर मनुष्यों को इस तरीके से बदल दिया है, इस तरीके से मजबूर कर दिया है कि वो एक ज़ॉम्बी जैसे दिखाई दे रहे हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों का एक कंफ्यूजन दूर कर दूं कि आज हम फरवरी दो हज़ार तेईस में इस चीज़ को कवर कर रहे हैं। आज ट्वेंटी थर्ड ऑफ फरवरी को मैं आपको ये खबर बता रही हूँ, लेकिन इससे पहले दिसंबर दो हज़ार बाईस में हमने जिस zombie virus की चर्चा की थी वो अलग है। हमने zombie virus की जो बात की थी ना दिसंबर दो हज़ार बाईस में, वो अलग है। और आज जब हम जिस zombie drug की चर्चा कर रहे हैं ये दोनों खबर बिल्कुल अलग है, तो आप कंफ्यूज मत होना। इससे पहले मैं अपनी वीडियो में और ज़्यादा आगे बढ़ूं दोस्तों, मैं आप लोगों को एक छोटा सा वीडियो दिखाना चाहूँगी जिससे आप समझ सकें कि मैं कहना क्या चाह रही हूँ। ये हम द हिंदू का सॉरी हिंदुस्तान टाइम्स का जो न्यूज़पेपर है उसकी वेबसाइट पे आ चुके हैं और यहाँ पे मैं आपको एक ट्विटर की जो वीडियो है ये प्ले करके दिखाना चाहूँगी। ये देखिए, ये यूएसए में आप इस महिला को देखिए कि ये किस तरीके से जैसे इसका शरीर अकड़ रहा है। ये इसके पीछे इस इंसान को देखिए, ये भी उसी तरीके की हरकतें कर रहा है। I hope कि वीडियो अटक अटक करके ना चल रहा हो। <clears throat> ये देखिए, हम देख सकते हैं कि यूएसए में दोबारा आप इस इंसान को देखिए, ये किस तरीके से हरकतें कर रहा है। इसी को बोल रहे हैं हम लोग कि अमेरिका की सड़कों पे ये ज़ॉम्बी जैसी हरकतें कर रहे हैं लोग।
इसके अलावा दोस्तों अलग अलग न्यूज़ चैनल्स ने इस तरीके की अलग अलग वीडियोस जो हैं उन्हें पब्लिश भी किया है। अब अगर हम लोग बात करते हैं इस zombie drug की, तो दोस्तों ये जो zombie drug है ये अमेरिका के फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन ने पशुओं की चिकित्सा के लिए मंजूर किया था, ये जिसे हम लोग xylazine कह रहे हैं। दोस्तों इस दवा को पशुओं के चिकित्सा उपचार के लिए मंजूरी दे दी गई थी। इस दवा का इस्तेमाल पशुओं को बेहोश करने के लिए किया जाता है, लेकिन इस दवा का उपयोग जब इंसानों के लिए किया जाता है तो ये सुरक्षित नहीं होता। दोस्तों ये जो दवा है xylazine, इस I am really sorry अगर मेरा इसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा गलत हो, ये जो xylazine नाम का ड्रग है, ये जो दवा है दोस्तों ये नॉन ओपिओइड है। नॉन ओपिओइड मतलब कि मतलब कि दोस्तों ये गैर नशीली दवा है। हम ओपिओइड उन्हें कहते हैं जो कि नशीली दवाएं होती हैं। जैसे हमारे देश में अगर अफीम का इस्तेमाल करके कोई दवा बनाई जाए ना, तो उसे हम कहते हैं कि भाई ये नशीली दवाओं के अंतर्गत आ रहा है, ये ओपियोइड के अंतर्गत आ रहा है। लेकिन ये जो xylazine है ये एक नॉन ओपिओइड दवा है। लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं कि इसका जो ओवरडोज है ये मनुष्यों के लिए सुरक्षित नहीं है, क्योंकि इसका ओवरडोज जब मनुष्य के शरीर में जाता है तो ये जो दो दवाएं लिखी हुई हैं ना, ये दो दवाएं जो मनुष्य को दी जाती हैं वो भी मनुष्य के शरीर, मतलब इसके ओवरडोज को, इस तरीके के Symptoms को दूर करने के लिए ये जो दवाएं दी जाती हैं वो भी मनुष्य के शरीर पे कोई काम नहीं करती। दोस्तों इसके जब हम बात करते हैं इसके लक्षणों की, तो जब कोई व्यक्ति इस xylazine के ओवरडोज को अपने शरीर में लक्षणों के रूप में देखता है तो दोस्तों इस दवा के प्रभाव में व्यक्ति की जो त्वचा है, जो स्किन है, वो जख्मी दिखाई देने लगती है। ये मनुष्य की जो चमड़ी है उसे सड़ाने का काम करता है। धीरे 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 मनुष्य के जो ब्लड वेसल्स हैं उन्हें नुकसान पहुंचाने लगता है। कई बार तो लोगों की जो स्किन है वो इतना सड़ जाती है कि उनके उस हाथ को, पैर को काट के फेंकना पड़ता है। इसके अलावा इसके कुछ और भी लक्षण हैं, जैसे कि बहुत लाइक तेज वाली नींद आती है, सांस लेने में परेशानी होती है। तो दोस्तों इसीलिए हम लोग कहते हैं कि जो लोग हैं वो एक ज़ॉम्बी जैसी हरकतें कर रहे हैं। दोस्तों बताया जा रहा है कि इस दवा को सबसे पहले Philadelphia में देखा गया था, उसके बाद ये सैन फ्रांसिस्को, लॉस एंजलिस से होते हुए पूरे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में फैलने लगी। दोस्तों लोग इसका इस्तेमाल कहीं ना कहीं जैसे हीरोइन ड्रग वगैरह होता है ना, उसके लिए करते हैं, नशीले पदार्थों के रूप में भी करने लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि इसी दवा को ट्रंक के नाम से भी जाना जा रहा है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया। दो हज़ार इक्कीस में भी इसी xylazine, जिसे हम ट्रंक कह रहे हैं, इसके ओवरडोज से हजारों लोगों की मौत हुई थी। और एक बार फिर इसी दवा के ओवरडोज से जो लोग हैं हमें ये इस तरीके की ज़ॉम्बी जैसी जो हरकत। दोस्तों इसी के साथ मैं आप लोगों को लाइक ये भी बताऊं कि हम लोगों ने दिसंबर में जो ज़ॉम्बी वायरस की चर्चा की थी, आप उसको इससे बिल्कुल कंफ्यूज मत कीजिए। अगर आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मैं आपको थोड़ा सा और फ्लैशबैक में भी ले सकती हूँ। If you are preparing for U P S C, तो आप याद रखिएगा कि जो ज़ॉम्बी वायरस मिला था दोस्तों वो हमें परमाफ्रोस्ट में मिला था। परमाफ्रोस्ट क्या होता है? परमाफ्रोस्ट मतलब ऐसी ज़मीन जो कि फ्रोजन हो, जो कि पूरी तरीके से सॉलिड बर्फ से ढकी हो कम से कम दो साल से ज़्यादा की अवधि के लिए। अब दोस्तों क्या हो रहा है ना, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो परमाफ्रोस्ट है ये पिघल रहा है। अब ये जो परमाफ्रोस्ट है, जो मैंने आपको बताया कि दो साल से अधिक समय अवधि के लिए बर्फ जमी रहती है तो उसको परमाफ्रोस्ट कहते हैं। अब ये परमाफ्रोस्ट पिघल रहा है तो क्या हो रहा है, हजारों सालों से जो रोगाणु हैं, जो वायरस हैं, वो बिल्कुल जमे हुए थे। जमे हुए थे मतलब वायरस मरता नहीं है, वो निष्क्रिय हो जाता है। तो ये वायरस निष्क्रिय अवस्था में थे। अब ये ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बर्फ हट रही है परमाफ्रोस्ट की, तो वो जो वायरस है ना वो दोबारा से एक्टिव हो रहे हैं। सो लास्ट टाइम दिसंबर दो हज़ार बाईस में मैंने आप लोगों को ये जो वायरस बताया था, ये अलग अलग तेरह अलग अलग तरीके के वायरस खोजे जा रहे थे। उनमें से एक लगभग अड़तालीस हज़ार पाँच सौ साल पुराना पेंडोरा वायरस येडोमा मिला था, जो कि हमें रशिया के एक योडोमा नाम के गांव के आसपास ही मिला था। तो वो ज़ॉम्बी वायरस था कि मतलब परमाफ्रोस्ट पिघल रहा है और वायरस निकल रहे हैं। और आज हमने जिसकी बात की दोस्तों, ये क्या है? ये एक ड्रग है जिसका नाम क्या है दोस्तों, इस ड्रग का नाम है xylazine. इस ड्रग के ओवरडोज से ये जो मनुष्य हैं उनकी चमड़ी सड़ रही है और उनके शरीर में आप देख रहे हैं कि ठीक से चल नहीं पा रहे हैं और ज़ॉम्बी जैसी हरकतें कर रही हैं। I hope कि आपको पूरा मामला समझ में आया होगा। अगर आप UPSC की तैयारी हमारे साथ यानी कि अनअकैडमी के साथ करना चाहते हैं तो अभी जुड़िए अनअकैडमी पर विथ my discount code. और दोस्तों आप देख सकते हैं कि जैसे ही आप अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो यहाँ पे आपको एक रेफरल कोड, एक Discount Code के लिए ऑप्शन मिलता है। और जैसे ही आप यहाँ पर अपूर्वा टू थ्री डालकर अप्लाई करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये जो प्राइजेस हैं ये अचानक से आपको फॉल होते हुए दिखेंगे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्राइस कम हो चुके हैं।